नमस्कार बहुत स्वागत है आपका फालगुर महा के सुखलपक्ष की एकादसी को आमल की एकादसी या रंग भरी एकादसी के रूप में मनाय जाता है महा सिबरात्री और होली के बीच में ये एकादसी आता है और रंग भरी एकादसी इस बार दो मार्च से प्रारंब तो हो जाएगा लेकिन तीन मार्च को आप ब्रत रखेंगे सुमूर्थ क्या है? देखिए तीन मार्च को साम 6 बच कर 45 मिनट तक सुभर नामक योग बना हुआ है दो मार्च को सुभर 6 बच कर 49 मिनट से एकादसी तीथी परारंब होगी और तीन मार्च को सुभर 9 बच कर 11 मिनट पर समाप्त होगी उदिया तीथी में ब्रत रखने का विधान है इसलिए आप ब्रत तीन मार्च को रखेंगे पारन कप करेंगे? तो पारन आप चार मार्च की सुभर 6 बच कर 44 मिनट से सुभर 9 बच कर 3 मिनट के मद देख कर सकते हैं पारत के दिन 12 समाप्त होने का समय सुभर 11 बच कर 43 मिनट है इस ब्रत में आप दस्मी के तिथी से ही ब्रत सुरू हो जाता है सात्वी भुजन ग्रहन करना चाहिए और ब्रहमचरे का पालन करना चाहिए नियम क्या है? ब्रत विधी क्या है? देखिए इस दिन सुभा सुभा अस्नान करके ब्रत का संकल्प ले घर के मुखे दरवाजे पर बन्दनवार लगाए पंच पल्लव कलस भगवान स्रीहरी की मुर्ति की अस्थापना करे धूब दीप फुस्प फल तुलसी के पत्ते से स्रीहरी की पूजा करे लेकिन तुलसी का पत्ता 11 धिती के दिन नहीं तोड़ना चाहिए पहले से तोड़कर रखा है तो उसी को यूज करे या फिर पेड के नीचे जो सुखे में पत्ते गिरे हैं उसको दोकर यूज कर ले ब्रत करने के साथ ही ब्रत कथा का भी स्रवन करना चाहिए और इस दिन रात में जागरन करने का बिधान है 12 धिती के दिन कुछ दान निकाल दे इसके बाद आप अपना ब्रत खोले अब इस दिन बिसेस परियोग भी किया जाते हैं उसके बारे में हम आपको चलिए जानते हैं बिस्तार से धनिये का महा परियोग जो जीवन के आर्थिक मुस्किनों से आपको बचाये रखता है ये धनिया आपके जीवन की समस्त परिसानियों को समाब्त कर सकता है चाहे वो धन की हो करजों की हो या फिर सनिदेव के दोसों की हो आपका नौकरी ब्यपार नहीं चल रहा हो तो भी धनिया का प्रियोग आपके ब्यपार में तरकी कराता है तो आईए आज हम आर्थिक इस्तिती को बेहतर करने के लिए धनिया के एक छोटा सा प्रियोग करें जिससे की ये धनिया आपके जीवन में खुसियां बढ़ा दे धनिया का प्रियोग खाने में भी होता है हर किसी के घर में होता है क्योंकि ये धनिया मालक्षमी को आकरसित करती है और अगर आप धनिये के छोटे से उपाई करते हैं तो जीवन के सभी सुखों को प्राप्त कर लेते हैं धन्या खाने का भी स्वात बढ़ाता है और जीवन को सुखमे बनाने में भी इसका योगदान तो होता ही है तो जीवन के तमाम परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग कीजिए धन्या का यह दीपक तो होगा अब इसमें थोरा सा धन्या रहएं इसमें एक अगैम इसमें compelling अब इसमें पानी डाले नchę और लाल कपड़े से इसको ढ़कर आप something के मिट्टी में गमले में जहां भी मिट्टी हैं वहां बोदे जो सिक्का है उसी लाल कपड़े में बांध कर अपने धन के अस्थान पे रख लें और ये जो दीपक या बरतन है मिट्टी का उसको फेकना नहीं है आप रखिए फिर अगले बार इसी परियोग के इसी में दोहर लगते हैं लगता है जब कुस्स सबकुछ खो रहा है तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिए और यह प्रियोग आप किसी भी दिन कर सकते हैं एक लाल रंग का कपड़ा लें छोटा सा उसमें थोड़ा सा धनिया बांधे हनवान जी के चर्णों में रखते हैं हनवान जी से प समय नहीं लेंगे बहुत बार होता क्या है किसी ने आपका पैसा ले लिया है लेने के समय तो बहुत अच्छे होते हैं लेकिन देना नहीं चाहता है तब एक काम करें किसी भी सनिवार रविवार या मंगलवार के दिन एक छोटा सा प्रियोग कीजिएगा एक सफित कागज ले लें थोरा सा धनिया रखें कागज पर काले पिंसे या काली काजल से उस बैक्ति का नाम लिखिए जिसने आपका पैसा लिया है अब इस कागज को जला दें धनिया के साथ यह प्रियोग आप छत्पे बालकनी में कहीं भी करें जैसे कोई टोके नहीं और फिर उस जलाओ वो पैसा मिलने की सभावना बढ़ जाएगी कई बार घर में सुकसांती नहीं रहती हर समय घर में जगड़े लड़ाई होते रहते हैं तब ऐसे में एक मिट्टी के पात्र में थोड़ा सा सुखा धनिया अपने घर के पूरब दिसा में रख दें माना जाता है सुकसांती का वास होता है और घर में खुसियां चली आती हैं यह प्रयोग बहुत सिंपल है लेकिन बहुत कारगर है इसको आजमा के देखें आपको लाब जरूर होगा कभी-कभी धन बहुत खर्च हो जाता है टिकता ही नहीं कभी-कभी आर्थिक इस्तिती इतनी परेसान करती है कि लग बहुत जादा आपको नहीं खिलाना है थोरा सा आप खिला दें माना जाता है ऐसा करने से आपकी आर्थिक इस्तिती अच्छी होती है लेकिन याद रखें जब गाई को आप धनिया खिलाईएगा तब गाई को छुपकर अपनी मनोकामना जरू कहिएगा यानि हलका सा टच क बहुत पर ऐ udah लेना है अपने हाटों से खिला सके तो आति उत्तम नहींतो कोई बात नहीं जैसे भी ख्लाते हैं जाते हैं लाग प्रियास के बाद बहुतरईए और इसके जो करज के आपने किसी से पैसा लिया तो उसका जो इंडरेस्ट होता है वह इतना बढ़ता है कि पहले अपने सी रहने थोड़ा सा सूखा धनिया रखकर सोईए अगले दिन उस धनियों को कहीं बेउठाईए और ले जाकर कहीं पीपल के नीचे दबा दें करजों से मुक्ति मिल जाती है याद रखिए करजों से मुक्ति पाने का ये प्रियोग है रात में आपको रखना है और अगर कभी-कभी क्या होता है, नजर दोस लग जाता है, आपके घर में बच्चे हैं, बड़े हैं, नजर दोस किसी को भी लग सकता है, आपको लगता है, किसी ने कुछ कर दिया है, सब कुछ तो ठीक था है, एक दम से सब कुछ गर बढ़ हो गया, तब ऐसे में एक छोटा आप अपने घर से बाहर निकल के थोड़ा साइड जाके कहीं फेगते हैं। ऐसा करने से नजर दोस्ते मुक्ति मिल जाती है। आप चाहें तो उस धनियों को आप जला भी सकते हैं कहीं बाहर की तरफ निकल के। जो भी उपाई कीजिए कोई टोके नहीं इस बात का ध्यान रखिएगा। कभी-कभी बैवाहिक जीवन में खुसिया नदारत हो जाती है। लगता है साथ तो हैं पर एक दूसरे को पहचान नहीं रहे। एक दूसरे को देखना नहीं पसंद करते, एक दूसरे का साथ चुपता है। तेंसन कम हो जाएगी और सत्यान भगवान की किर्पास से घर में सुकसानती आएगी आपका प्रेम आपको आपस मिल जाएगा कई बार सनिदेव की पिड़ाओं से इतने पड़िसान होते हैं सनिदेव जो नियाए के देव हैं लेकिन नौकरी रोजगार में स्थिर्ता भी सनिदेव देते हैं ये तो आपको पता होगा अब नौकरी रोजगार स्थिर्ता नहीं है रोजगार तो करते हैं धन नहीं आते प लक्षमी का निवास होता है समझ देवी देपताउं का निवास होता है अब ऐसे में सनीवार के दिन थोड़ा सा सुखा धनिया पीपल के पेड़ के जड़ में थोड़ा सा मिटिक होत कर वहां पे गाड़ दें और फिर एक लोटा जल वहीं पर अरपित कर दें सनीदेव के दो कई बार होता है पैसे ही नहीं टिकते तब ऐसे में किसी भी गुरुवार के दिन थोड़ा सा सुखा धनिया मालक्षमी के चर्णों में अर्पित करें और उसको अपने तीजोरी में रख दें धनाने लगेंगे पैसे टिकने लगेंगे और आपके जीवन की जो परिशानी है ऐ ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट ग्रैंड्धरमासमाग.com गूगल सेर्च करके आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिसके सुर में मिल जाएगा इस उपाय को करके जरूर देखें जब आप दिल से कोई भी परियोग करते हैं तो उसका रिजल्ट जरूर करें और सेर भी करें